दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको automatic hand wash बनाना सिखाऊंगा। देखते हैं ये काम कैसे करता है। जैसे इसके सामने हाथ लेकर आते हैं, ये वाटर डिस्पेंस करना शुरू करता है, जिससे हम हाथ धो सकते हैं। और जैसे हम हाथ हटाते हैं, ये वाटर डिस्पेंस करना बंद कर कर देता है। जैसे ही अगेन हम हाथ सामने लेकर आएंगे, ये वाटर डिस्पेंस करेगा, हटाते ही ये बंद कर देगा। water dispenser हमने बनाया है, ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक है और बैटरी पावर्ड है, ठीक है। वाटर भी ये सेव करता है और पूरी तरह से पोर्टेबल है। इसको इंडोर आउटडोर दोनों जगह पर यूज़ कर सकते हैं। सनलाइट में भी काफ़ी अच्छा ये वर्क करता है। आइए देखते हैं कैसे। दोस्तों, ये जो हमारा सर्किट हमने बनाया है, देखिए पूरी तरह से पोर्टेबल है, ठीक है। अब मैं आपको इसकी विशेषताएं बता देता हूँ, ठीक है। इसमें यहाँ पर बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल लगा हुआ है ये, जिससे हम इसकी बैटरी को, लिथियम आयन बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। और चार्ज करके हम आउटडोर में यूज़ कर सकते हैं। जो बैटरी है काफ़ी लो पावर पर चलता है और ये IR sensor है, ठीक है। इन सभी आइटम्स के परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ये पूरा किट भी एक साथ परचेस कर सकते हैं, ठीक है। इसको automatic hand wash के लिए यूज़ कर सकते हैं, इसको automatic water dispenser अपने आरओ के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, इसको पानी पूरी मशीन बनाने के लिए भी सेम किट को हम यूज़ कर सकते हैं। आइए देख आइए देखते हैं हमें क्या क्या Components चाहिए ये मशीन बनाने के लिए। सबसे पहले हमें जो चाहिए वो है ये डीसी पंप। जो डीसी पंप हम यूज़ कर रहे हैं 3.7 वोल्ट की बैटरी पे ऑपरेट हो जाएगा और बहुत ही पावरफुल पंप है ये। फ्लूइड को अच्छा डिस्टेंस तक ये खींच सकता है, ठीक है। इसका सकिंग बहुत ही अच्छा है और एयरटाइट है, ओके। इसके अलावा हमें चाहिए एक Li Ion Battery. बैटरी जो 3.7 वोल्ट की है और रिचार्जेबल है, ठीक है, जिससे हमारा जो पूरा यूनिट है ये पोर्टेबल बन जाएगा। इसके साथ हमें पावर कॉर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें ये चार्जिंग मॉड्यूल चाहिए, ठीक है। ये चार्जिंग मॉड्यूल जो है ये रेड और ब्लू लाइट दोनों इंडिकेट करता है। रेड लाइट मतलब बैटरी को चार्ज कर रहा है और ब्लू लाइट मतलब बैटरी चार्ज हो चुका है, ओके। और इसके साथ ही हमें चाहिएगा एक फाइव वोल्ट का रिले। रिले तो ये फाइव वोल्ट का है, लेकिन ये थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट पे भी ऑपरेट हो जाएगा, ठीक है, इस बैटरी के थ्रू, ओके। इन सब के अलावा जो हमें मेन यूनिट चाहिए वो है IR sensor. जो हमारा IR sensor है ये इंडस्ट्री ग्रेड है, फाइव वोल्ट पे ये वर्क करता है और सनलाइट में भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स करता है, ठीक है। ये एक फीट से लेके दो फीट तक की इसकी रेंज है पूरी, ये सेंसिंग अच्छी करता है, ठीक है। यहाँ पे आप इसका डायग्राम देख सकते हैं, बाकी वायरिंग मैं आपको समझा दूंगा वीडियो के अंदर, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा सेंसर है ये, यही सेंसर आपको यूज़ करना पड़ेगा ताकि ये सनलाइट में भी वर्क कर सकें। अदर जो सेंसर होते हैं वो सनलाइट में वर्क नहीं करते हैं। चलिए अब बनाते हैं हमारी automatic hand dispenser, automatic hand wash या ऑटोमेटिक पानीपुरी। चलिए अब मैं आपको इस सेंसर की वायरिंग समझा देता हूँ। देखिए जो वायर है काफ़ी लॉन्ग है, ठीक है। तो इतने लंबे वायर की हमें आवश्यकता नहीं है, तो हम इसको कट करके शॉर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हम इतना वायर यहाँ पे रख लेते हैं, बाकी एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेते हैं, बाकी आगे की वायरिंग में ये एक्स्ट्रा वायर काम आ जाएगा, ओके। ना अभी आप देखेंगे यहाँ पर कि जो इस वायर को मैं पील करता हूँ तो इसके अंदर से तीन वायर निकलेंगे, ठीक है, ब्राउन, ब्लू और ब्लैक। तो मैं समझा देता हूँ आपको, ब्राउन जो है इसका पॉजिटिव सप्लाई का है, ब्लू जो है वो नेगेटिव सप्लाई का है और यहाँ पर जो ब्लैक है ये इसका आउटपुट है।
और आउटपुट जो है वो नेगेटिव टाइप का आता है, ठीक है। तो ब्राउन जो है यहाँ बैटरी के पॉजिटिव में कनेक्ट होगा, ब्लू जो है नेगेटिव में, और ये जो ब्लैक है ये आउटपुट लेकर आएगा। और आउटपुट कौन सा होगा, नेगेटिव फॉर्मेट में, जो हम रिले पर जोड़ेंगे और रिले को ऑन करेंगे। कैसे मैं बता, सबसे पहले हम एक स्विच लगाएंगे बैटरी के ऊपर, ठीक है, ताकि इस स्विच से मेन कंट्रोल को ऑन और ऑफ़ किया जा सके। तो हम एक ब्राउन कलर का वायर लेंगे और इसको बैटरी के पॉजिटिव एंड पर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। इसको यहाँ पे हम सोल्डर कर देते हैं, ओके। और इसका जो दूसरा एंड है इसे हम करेंगे स्विच के ऊपर कनेक्ट, ठीक है। ये स्विच हमारा मेन स्विच रहेगा, इसके थ्रू हम पावर ऑफ कर सकते हैं एनी टाइम, ओके। तो मैं इसको यहाँ पर, इसमें जो ये सेंटर में जो कनेक्टर है स्विच पर, उस टर्मिनल पर मैं इसको यहाँ पर सोल्डर कर देता हूँ। तो ये हमारा मेन स्विच हो जाएगा, ओके। अब इसके बाद क्या करेंगे हम कि जो हमारा IR सेंसर है उसका जो ब्राउन वाला वायर है वो यहाँ पर स्विच के दूसरे एंड पर कनेक्ट कर देंगे, ओके। तो ये हमारा IR सेंसर, इसके तीन वायर्स हैं, मैंने बताया था आपको ब्राउन वाला पॉजिटिव होता है, तो डेफिनेटली ब्राउन वाला जो है हम कनेक्ट कर देंगे यहाँ पर, और जो इसका नेगेटिव है ब्लू वाला वो डायरेक्टली बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मैं इसे यहाँ पर सोल्डर कर देता हूँ, बैटरी के सॉरी स्विच के दूसरे टर्मिनल पर हम यहाँ पर सेंसर का ब्राउन वायर सोल्डर कर देते हैं, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, जो ब्लू वायर है इसे हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं, ठीक है। मैं बहुत ही आसानी से बता रहा हूँ, बहुत ही आसान लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में आपको समझा रहा हूँ सारी वायरिंग। ध्यान से आप मेरी बात सुनेंगे और वीडियो देखेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा पूरा सर्किट, ओके। तो यहाँ पर हमने IR सेंसर के जो वायरिंग थी वो कंप्लीट हो गई है, ठीक है। अब IR सेंसर जो आउटपुट आ रहा है, ये देखिए ज़रा, ये जैसे इसके सामने हम हाथ लेके आते हैं ये ऑन हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये IR सेंसर हमारा वर्क कर रहा है। इसकी रेंज कम और ज़्यादा करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये ऑफ है और जैसे इसके सामने कोई ऑब्जेक्ट आता है इसकी लाइट ऑन हो जाती है, मतलब इसके सामने कोई ऑब्जेक्ट डिटेक्ट होता है इस तरह से, ठीक है। इसकी रेंज अगर हमें कम करनी है तो यहाँ पर पीछे एक अलाइनर लगाने की जगह दे रखी है, इसमें ये अलाइनर लगा कर हम इसको रोटेट करेंगे एंटी क्लॉकवाइज, तो इसकी रेंज कम होगी। अभी देखिए हमने रेंज इसकी कम कर दी, अप्रोक्सीमेटली सिक्स सेंटीमीटर हमने कर दी है, जो इसकी मिनिमम रेंज है, ओके। मैक्सिमम ये फोर्टी फाइव सेंटीमीटर तक जा सकता है, ओके। नाउ अभी हम क्या करेंगे कि ये जो रिले है ये लगाएंगे। अब रिले में आप देख सकते हैं ये दोनों जो पोल है वो कौन से हैं, कॉइल के, ठीक है। तो उसमें हम ये जो आउटपुट का नेगेटिव आया है, ठीक है, IR सेंसर से जो आउटपुट का वायर है ब्लैक, वो एक तरफ लगा दिया, ठीक है।
और दूसरी तरफ हम क्या करेंगे, डायरेक्ट पॉजिटिव वायर लगाएंगे ब्राउन कलर का, ठीक है, और वो बैटरी के पॉजिटिव से आएगा स्विच के थ्रू। तो जहाँ पर हमने IR सेंसर का ब्राउन लगाया था वहीं पर हम यहाँ पर ये लगा देंगे, ठीक है। और इसका जो पोल है वो भी इसी वायर से कनेक्ट कर देना है, तो आप देख सकते हैं। चलिए अभी हमने ब्राउन वायर कनेक्ट कर दिया है रिले के ऊपर, और अब मैं बताऊंगा दूसरा एंड कहाँ कनेक्ट करना है। इसका दूसरा एंड जो है यहाँ लगेगा, जहाँ पर स्विच पर हमने IR सेंसर का ब्राउन वायर लगाया था वहीं पर हम इस रिले वाला ब्राउन वायर भी कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये पॉजिटिव सप्लाई जो है रिले में चली जाएगी और रिले के पोल पर भी चली जाएगी, ओके। तो अब आगे की वायरिंग मैं बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया, देखिए रिले को पॉजिटिव भी दे दिया गया है इस स्विच के थ्रू और पोल पर भी पॉजिटिव इसी स्विच के थ्रू जा रहा है, तो ये स्विच हमारा मेन स्विच हो जाएगा, ओके। अब ये जो हमारी मोटर है, मोटर बहुत ही कमाल की मोटर है, ठीक है, बहुत ही लो पावर पे चलती है ये और एयर टाइट वाला वैक्यूम क्रिएट कर देती है एक तरह से, ठीक है, बहुत ही अच्छी मोटर है। तो यही मोटर आपको यूज़ करना पड़ेगा इस प्रोजेक्ट में। हाँ, इस मोटर और जितने भी आइटम हैं उन सबका परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं। पूरी कंप्लीट किट मेरे पास भी अवेलेबल है, आप चाहे तो WhatsApp पर मुझसे भी ये किट मंगवा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब दो वायर जो है हम इस मोटर पर कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। नेगेटिव के लिए हम ब्लू वायर यूज़ करते हैं और पॉजिटिव जो है वो आउटपुट से है, तो आउटपुट के लिए हम ब्लैक वायर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ब्लू और ब्लैक दो वायर यूज़ कर लिए हैं। अब ब्लू वायर तो हम जानते हैं कि ये नेगेटिव का है, तो वो बैटरी पर डायरेक्ट कनेक्ट होगा, और जो आउटपुट पे वायर है वो ब्लैक रहेगा, तो हम मोटर का ब्लैक वायर यहाँ पर रिले के कनेक्ट कर देंगे। चलिए इन वायर को थोड़ा सा कट करके स्मॉल कर, ठीक है। अभी इन वायर को मैं कनेक्ट करके आपको बताता हूँ। देखिए ये ब्लू वाला है, इसे मैं बैटरी के नेगेटिव पर डायरेक्टली कनेक्ट कर दूँगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर रखकर हम सोल्डरिंग वायर से सोल्डर कर देंगे इस प्रकार से, ओके। और जो दूसरा वायर है इसका ब्लैक वाला, वो हम लगाएंगे कहाँ पर, जो हमारी रिले है रिले के ओसी पर, ऑन कंडीशन पर, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर, ये इसका ऑन कंडीशन वाला टर्मिनल है, इसको यहाँ पर हम सोल्डर कर देंगे, ओके। तो इससे क्या होगा, जैसे हमारा रिले ऑन होगा तो पॉजिटिव सप्लाई जो हमने पोल पे दी थी इस रिले के, वो यहाँ पर इस एंड पर आ जाएगी और हमारे मोटर को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों मिल जाएगा, तो मोटर ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मोटर ऑन हो रहा है सेंसर के सामने हाथ लाते ही, ठीक है। अगर आपको आवाज़ नहीं आ रही है तो मैं अगले वीडियो में अभी आपको बताता हूँ कैसे ये मूव करती है, ऑन और ऑफ होती है। जैसे ही हम IR सेंसर के सामने अपना हाथ लेकर आते हैं तो हमारा जो ये मोटर ऑन हो जाता है और कंटिन्यूसली मोटर ऑन रहेगा जब तक हम हाथ हटा नहीं लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से सिस्टम वर्क करता है। IR सेंसर और मोटर दोनों ही बहुत ही सेंसिटिव और हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट हैं, ठीक है। इनके परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आई होप आपको पसंद आया होगा, तो लाइक बटन दबा दीजिए, ठीक है।
वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुआ है, अभी बाकी है मेरे दोस्त। चलिए, ये जो हमारी बैटरी है इसको चार्ज करने के लिए हम ये चार्जिंग सर्किट का यूज़ करेंगे। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव दो आउटपुट है। तो पॉजिटिव हम बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट करेंगे और नेगेटिव जो है बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे। इसके लिए हम दो वायर का यूज़ करेंगे, ब्राउन और ब्लैक। ब्लैक को हम नेगेटिव के लिए यूज़ करेंगे और ब्राउन को पॉजिटिव के लिए, ठीक है। तो ये ब्राउन वाला वायर जो है ये बैटरी के पॉजिटिव से डायरेक्टली हमें कनेक्ट कर लेना है। तो ये आप देखिए, ये पॉजिटिव ब्राउन, तो इस ब्राउन को मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ, सोल्डर कर देता हूँ, ठीक है। और जो हम ब्लैक वाला वायर है उसे हम बैटरी के नेगेटिव में कनेक्ट कर देंगे यहाँ पर इस प्रकार से, ठीक है। तो अभी हमारा वायरिंग का तो कंप्लीट हो गया है वर्क, ठीक है। अब हमें क्या करना है, वाटर सप्लाई के लिए जो है कनेक्शन करने हैं, ठीक है। अभी आप देखिए, इसको चार्ज करके बता देता हूँ मैं। जैसे इसको यहाँ पे पिन लगाता हूँ, आप देखेंगे रेड लाइट चल गई। रेड लाइट का मतलब अभी बैटरी हमारी चार्ज हो रही है। जब कंप्लीट चार्ज हो जाएगी तो यहाँ पे ब्लू लाइट भी ग्लो करने लग जाएगी। ओके, अभी हम इस मोटर से क्या करेंगे कि जो इसकी पाइप से वो कनेक्ट करेंगे और अब जो हम वाटर की सप्लाई जो है वो चालू करके देखेंगे कि पानी कहाँ से आएगा, कहाँ से जाएगा, ठीक है। चलिए, ये हमारी पाइप है, इसको हम यहाँ पर इस सेंसर के साथ बांध देंगे टाई की मदद से। अभी हम क्या करेंगे कि ये जो नली है थोड़ी सी सॉफ्ट है, दब जाएगी, तो इसको हम क्या करेंगे, हार्ड करने के लिए एक आरओ की पाइप इसके अंदर लगा लेंगे, ठीक है। और इसको दो तीन टाई से अच्छी तरह से बांध देंगे ताकि इसको एक शेप दिया जा सके, एक एंगल दिया जा सके। चलिए, मैं अब आगे आपको वीडियो में बताता हूँ। देखिए, ये हमारी जो है आरओ की पाइप है जो हमने इस नली में डाल दी। देखिए, ये जो पाइप होती है ना, इसको इस सॉफ्ट नली के अंदर इस तरह से इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि हमारी जो ये सॉफ्ट नली है वो एक शेप में रह जाएगी फिक्स, ठीक है। तो इसको मोड़ के हम जैसा चाहे शेप दे सकते हैं, थोड़ी देर तक वैसे ही होल्ड रखेंगे तो वो वही शेप ले लेगी। ओके, नाउ इसको हम इस तरह से सेट करेंगे कि IR सेंसर के सामने हाथ लाते ही इस नली में से पानी आ जाए। ओके, इस जार का हम यूज़ करेंगे, इस जार के ऊपर हम पूरा का पूरा सर्किट माउंट कर लेंगे, ठीक है। इसका जो ये लिड है, इस लिड के ऊपर हम सारे पेरिफेरल्स जो है जमा कर देंगे, ठीक है। इनको यहाँ पर लगाने के लिए हम चिपका सकते हैं, डबल साइडेड टेप का यूज़ कर सकते हैं, सेलो टेप का यूज़ कर सकते हैं, या अपॉक्सी ग्लास रेजिन जो भी हमारे पास चिपकाने के मटेरियल उन सब का यूज़ कर सकते हैं। मैं केवल टाई का यूज़ करूँगा, टाई के थ्रू इनको बांध दूंगा। ओके, तो मैं एक जो कुछ छेद कर दूंगा इस ढक्कन में और ये सारे आइटम जो है इस तरह से यहाँ पर सेट कर देंगे। ओके, चलिए अब मैं सारे आइटम सेट कर देता हूँ और फिर मिलता हूँ वीडियो में आपके सामने पूरा कंप्लीट लेकर, ठीक है। अभी मैं किए हैं मैंने कुछ इस लिड में, इस ढक्कन में। अभी इन छेद से हम क्या करेंगे कि इस टाई के थ्रू इसको यहाँ बांध देंगे। ओके, तो इसको हमने टाई को यहाँ पर लिया और सबसे पहले इस मोटर को यहाँ पर बांध देते हैं, ठीक है। एक एक कंपोनेंट हम यहाँ पे सेट कर देंगे। उसके बाद क्या होगा कि हमको धीरे धीरे रास्ता मिलता जाएगा कहाँ पर क्या वायरिंग करनी है या कहाँ पर क्या कंपोनेंट लगाना है। एक एक को लगाना शुरू करेंगे तो अपने आप ही आगे के रास्ते क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस मोटर को लगा दिया है और एक और टाई लेकर हम इसको यहाँ पर फिक्स कर देंगे, ठीक है। ये एक टाई से तो हमने यहाँ बांध लिया है, अभी एक और टाई से हम बांध देंगे तो ये क्या फिक्स हो जाएगा, परमानेंट मूव नहीं करेगा, ठीक है। तो इस टाई को यहाँ पे टाइट करने के बाद अब हम यहाँ पर दूसरी टाई लेते हैं और उसको यहाँ पीछे की ओर बांध देंगे। इसको थोड़ा सा एडजस्ट करने में टाइम लग रहा है मुझे। ओके, अभी ये दूसरी टाई ली हमने और यहाँ पर पीछे की ओर भी हमने यहाँ पर कट कर रखा है, तो इसमें भी हम ये टाई लगाकर इसको यहाँ पर माउंट कर देते हैं, बांध देते हैं। ओके, तो इस तरह से हमने एक एक पेरिफेरल को, एक एक कंपोनेंट को इसी तरह से बांध देंगे हम इस ढक्कन के ऊपर। सबसे पहले मोटर बांधिए, फिर हम बैटरी लगाएंगे और फिर जो हम क्या करेंगे, रिले को तो हम चिपका देंगे डबल साइडेड टेप से। ओके, इसको यहाँ सेट करने के बाद अब हम कट कर लेंगे इसको, जो एक्स्ट्रा है टाई का मुंह उसे हम कट कर लेंगे। ओके, नाउ अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि जो बैटरी है, बैटरी को हम यहाँ कनेक्ट करेंगे और बैटरी के लिए भी हमने वापस होल कर रखे हैं लीड के अंदर, उसको भी हम टाई से बांध देंगे यहाँ पर। ओके, इसको यहाँ सेट कर देंगे और ये चार्जिंग मॉड्यूल को डबल साइडेड टेप से यहाँ चिपका देंगे, हम कहीं भी चिपका सकते हैं, ठीक है। और ये स्विच है, इसको भी हम यहाँ पे चिपका सकते हैं, ग्लू गन का यूज़ करके यहाँ चिपका सकते हैं या कैसे भी टाई में बांध सकते हैं, जैसा हमें ठीक लगे वैसा हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये अपने ऊपर है हम कैसे इसको सेट करते हैं, ठीक है। और ये जो पाइप है, इस पाइप को हम यहाँ से निकाल देंगे, ठीक है। यहाँ से हम धक्का देके इसमें छेद में निकालेंगे इस पाइप को, और निकालने के बाद ये पाइप जो है मोटर के इनपुट में लग जाएगी, ठीक है। तो इसको मैंने यहाँ पे निकाला और खींच के ये मोटर का इनपुट वाला है एंड इस पर लगा दिया, ठीक है। यहाँ से मोटर खींचेगी पानी को, ओके। और दूसरी तरफ जो है इसको यहाँ पे निकाल लेते हैं ताकि एक्स्ट्रा नहीं रहे, ठीक है। पाइप जो मुड़ी हुई है उससे क्या होगा कि थोड़ा सा वाटर का फ्लो जो है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें बेंड नहीं आए ये कोशिश करेंगे। ओके, तो अभी हमने इसको सेट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए इसको यहाँ पे सेट किया हमने। अब ये जो नली है ये सीधी जार के अंदर चली जाएगी और उसमें से पानी खींचने के काम आएगी, ओके। और ये वाली जो पाइप है हम इसको यहाँ पर इस तरह से एक और छेद करके पूरा फिक्स कर देंगे अंदर की तरफ, ठीक है, ताकि इस लीड के अंदर से ये वाइट वाली पाइप आए और ये पाइप जो है यहाँ से नीचे से वापस मोटर के अंदर जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बैटरी को यहाँ बांध देते हैं टाई का यूज़ करके, ठीक है। तो ये टाई जो है हम यहाँ पर इस बैटरी को बांधने के काम में ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये टाइट हो गया, तो ये बैटरी यहाँ फिक्स हो गया है, ओके। अब हम क्या करेंगे, एक और नया छेद करेंगे और ये जो आरओ वाली पाइप हमने फिक्स की थी, ठीक है ना, वो इस लीड के नीचे से मोटर में ले जाएंगे।
ओके, और Components असेंबल करने के बाद ये कुछ इस प्रकार का रूप ले लेगा। अब हम IR सेंसर के सामने जैसे हाथ लेकर आएंगे ये मोटर पंप ऑन होगा और हटाते ही ऑफ हो जाएगा। आई होप आपको ये मेरा प्रोजेक्ट पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। Thank you very much, have a good day, love you all.